नमस्का दोस्तों मैं। शिवरा सिंग। दोस्तों यह जो है वईतिक काल का तीसरा वीडियो है। ठीक है फ्रेंट्स तो अगर आप ने दो वीडियो पीछ लेके बैदिक काल से बता कि नहीं देखा है तो उसको आपो देख लिए। ठीक है। आज हम तो पढ़ेंगे वईतिक ठीक है फ्रेंट्स चली सुल गटें हैं वाइकिक साहित से तापतर चारो वेद विनिन ब्राम्हन क्रंथ आरणया एंग सिरो से है ठीक है उपवेख अत्यान बाद के वोने के कारण वाइदिक साहित्य के अंग नहीं माने जाते हैं ठीक है इने उत्तर वाइदिक साहित्य वाइदिक आगे बाद उत्तर वाइदिक साहित्य की अंतरगत रखा जाता है वैदिक साहित सुरूती नाम से बिख्यात है सुरूती का अर्थ सुनकर लिखा हुआ साहित है यह वह साहित है जो मनिश्यों द्वारा नहीं लिखा गया अपी तुम इजी में इस्वर में रिषियों को आत्मग्यान देकर उनकी सुरू की है ठीक है इसे पीडियों चर्चार किया है तथा रिषियों द्वारा रहे है कई पीडियों तक आन्मे रिषियों को मिलता रहा है इसी कारण वाइदिक साहित को अपोर्ष्य और नित्य कहा जाता है ठीक है पहले के तीन वेदों रिवे, सांबे, यजिर्वे को सामुनित रूप से वेद त्रई ठीक है ये वेद त्रई कहा जाता है अब चौथावे अतनले इसमें सम्मिलित नहीं है ठीक है क्योंकि इसमें या किसे भिन लाव की विशयों का वड़न है अब रिवेद को विश्थित्रूप से देखते हैं ठीक है चलिए अब पाइंट वेदों में से रिवेद विश्थित्रूप का प्राचींतर धार्मी ग्रण्थ है ठीक है और इसलिए उसे मानव जाती का प्रथों मिधान का हाथ घ्रया है ठीक है अगला पाइंट देखिए इसमें विभिन देवताओं की स्तुती में गायगय मंत्रों का संक्र है ठीक अगला पाइंट देखिए इसकी रचना सब्त संभा परदेश में हुई है ठीक है, अभी पिछले वीडियो में हमने माइक बारा इंकर दी समझा था, ठीक है, अगर आप दी नहीं देख रहे हैं, तो उसको देख लीजे, ठीक है, इससे की सारी चीजिए एकनम क्लियर हैं कि समझ में आएगा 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 आपको अच्छे से, अब आगा पाण है, बिर्ग्यास है, और मार्शी किस्टे पाएं, नाम हैं का, ठीक है, ये ध्याने दोस्तों ये संकलन करता है, ठीक है, यो नहीं लिखा नहीं है, ये संकलन करता है, ठीक है, क्योंकि लिखा या कहा तो देवताओं की द्वारा कहा गया, है ना, तो देवताओं की द्वारा जुआ रिसियों ने अपने जुआ शिशियों को अब यही पीडी दर पीडी पर परा चलती रही है ना तो इसका जो है आपको क्यूश्चन में अगा कही बताना भी है तो वेगों के संकलब कड़ता जो है संकलब कड़ता न कीड़ असे देया निखा यह नहीं आप कहेंगे ठ ठीक है चले अबला पॉंट देखें रिग्वेट में 2017 और देखें वालखीर ने पाठ के 11 संक्तों को 11 संक्तों सहीं पुल्म 1028 ठीक है 1028 सूप्त एयों 10,422 रिचाएं ठीक है रिग्वेट में क्या है टोटल 128 सूप्त एयों जो रिचाएं हैं को 10,462 ठीक है अगे देखें और यह दस मंडलों में निभाजित है इस रिचाओं को पढ़ने वाले रिशी को बोत्त्री कहते हैं कहां जागा है कि प्रथम मंडल और दसमंडल बाद में जोड़े गए ठीक है क्योंकि उनकी भासा से इस आख मंडलों से थोड़ी घिन है इस रिचाओं के राजवितिक प्रणादी ठीक है इकिहास एम इस्वर की महिमा के बारे में जानकारी मिल दी है ठीक है रिच्वेड के ब्रामड ब्रामड कोन से हैं या भन हैं एतरे और कावसीत की यह हैं दोस्तों जो ही मैं लिखवा रहा हूं इसको आपको अच्छे से नोट बनाना है और अच्छे से लिखना है और दो-तीन बार वीडियो को जो है रिवाईज आप कर लोगे दिबदम बैठ जाएं कोई फाल्तों की चीज़े मैं नहीं निकवा रहा हूं है ना जो भी चीज़े है एक्दम आप अगर तयार कर लेंगे तो जिक जाम में किसी भी तरह से घुमा के या किसी तरह क्यूशन पूछेगा वाँ फूरा अगर यह जितने वीडियो में आप देख की अच्छे तयार क जिसी थी आपको काफी सहता इन वीडियो से आपकी एक्जाम में मिलेगी है ना तो इसको आप नोट करेंगे फिर उसके आगी चलते हैं ठीक है और थोड़ी से भाई मैं तो आप इतनी मेहनत कर रहा हूं तो थोड़ी से महनत आप ही लोग करिए अपना जो है शेयर लाइक जरूब करिए है ना जिसी भाई साहब मुझे भी आएगा सब्प्राइब करेंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा और और मजे से और ताकत से मैं आपको पढ़ा सकूंगा बता सकूंगा ठीक है बिनेट्स नोट करिए फिर आगे चलते हैं चले दोस्तों ग इस्सा साथ से समझे है ठीक है रिवेत की सरवधिक पवित्र नदी सर्षती थी इसे नदीतमा नदियों में स्रेच कहा गया है ठीक है अगला कोई देखिए रिवेत में पूरुष दिवकाउं की प्रधानता है ठीक है इंद्र का वड़न सबसे अधी 250 बार किया गया है इंद्र को पुरंदर कहा गया है जिसका अर्थ दुर्ग तोड़ने वाला है इंद्र के और नाम देखिए पहला रथेस्ट इसका अर्थ क्या है उसल रत्रियो था ठीक है दूसरा नाम वियेंड जो महान वियेंड वित्र फनन इसका मतलब क्या है वित्र राच्छत का सुनार करने वाले वह वित्र फनन करते हैं ठीक है आप देखिए चवठा मधवाब इसका अर्थ दान सील होने के काहएं और धी नाम ने सुपाल सब्सक्राइब इस अज़ा है अगला पढ़ देखे अस्तो मा सद्गमें वाक रिवेज से लिया गया है अगला पढ़ देखे रिवेज में दस्यु हत्या सद्व का बारबार उलेक मिलता है पर दस्यु हत्या ठीक है यहां दस्यु हत्या है ठीक है इसका बारबार उलेक मिल रहा है अब देखे दस्यु काम है रिवेज में किसी तरह के न्याया धिकारी ठीक न्याया धिकारी को न्याया करते है का उलेक नहीं है रिवेव की अन्य पर्दें अवेस्ता से मिरती है अवेस्ता इरानी भासा का प्राचीतम ग्रंथ है दोनों ग्रंथों में दिवताओं वह समाजी क्वर्वों के नाम समान है रिवेव के गुसरे से साथवी मंडल को गोत्र मंडल गोत्र मंदल के नाम से जाना जाता है क्योंकि इन मंदलों की रचना किसी गोत्र से संबंध रिशी के परिवार ने की थी ठीक है अगला पंड़े के वामना उतार के तीन पगों के आठ्षान का प्राचींतम स्रोर रिवें है ठीक है वामना उतार के तीन पगों की कहानी को आप जानते हुए वहां विश्टू ने जो वामना उतार लिया था तो तीन पग में दढ़ती आगास और बताल सारी चीजी नाग दी थी है ना तो उसी का प्राचींतम स्रोर रिवेर से है ना चलिए लाके देखिए तीसरा कोई सब्सक्राणा कोई टा में जैखिए वरिवेर समय मंजाए बिलता है दशीति ग्री शूबन देखिए सब्सक्राणा हैं stimulate कोई तुनता है दस राजा का ओर शूबल्ची में है त market एक और युद्विया एक भरत राजा भरत राजा शुदास तथा दस प्रसित जन्जागियों के परिशन्द जन्जागियों के परिशन्द है ना और ये चुलाज के बीच के बीच खुबा था ये जन्जागियां की अमकों थी खेंदिए पुरू, यदू, तुरुवास, अडू, द्रग्यू, अलि, पक्त, भलानस, शीव तथा विशा ठीक है ये जन्जागियों की सुदास के पुरूहियों या सलाकार्मानी के या पुरूहियों के वसिस्ट ठीक है और जन्जागियों के परिशन्द जन्जागियों का जो परिशन्द था समिधन था है ना उनका एलानस हो के पुरूहियों कों थे सलाकार्मानी थे विश्वा प्राचीन नाम है परुष्णी और आधुनिक नाम रावी नभी के तटपर लड़े गए इस फूनी एम रेडाय की उधमे भरत बीज़ई रहे ठीक यह आपकर क्लियर हो गया है देखें वसीष्ट जो थे वो क्या थे रूर्ण युगा दी थे विश्वामीत्र क्या थे यह उडारत इन्हों नहीं क्यात्रिक मंद का रचना किया होगा है और यह यूद्ध क्या होगा यूद्ध जो है यह आपके जो भरत थे भरसं के यह पर शुदास जो है तो इहों ने जो सलाकार करो इती जगा विश्वामीत्र की जगा वसिष्ट को बना दिया था इससे जो है अब उपर विश्वामीत्र ने इनके जो है के साथ बीवर्ण यूद्ध किया करवाए तो यह आपको समत्में आते होगा अब जोस्तों अबैं कमेंट बाक्स में तहिएगा नोट करें फिर आपके चलें पड़ापका अलबाएं विश्वामीत्र द्वारा विश्वामीत्र वारा रचीत रिवेत्र के तीसरे मंडल में तीसरे मंडल में सूर्य देवता को समर्पी प्रसिध गायत्री मंद है इसके नौवे मंडल में देवता सोम नौवे मंडल में क्या है देवता सोम का उले है ठीक है अगला पाण्डे के रिवेत्र के दस्वे मंडल में प्रसिध पुरुशुक्त है जिसके अनुसाद चार व देखें चारवड़ों की उत्पत्ति का है पिधान ब्राहण चत्री वैस से तथा सोध्र आजी कुरुष ब्रह्मा की प्रम्सर मुख भुजाओं जंगाओं और शर्णों से बन हुए ठीक है यह किसमे है आफका दस्त्त्त्त्त्त ध्यानि निये चारवड़ों की उत्त्ति का दस्त्त्त्त दमोरे ढर्रम्सर मुख से तो ये ब्राह्माट बुजाओं का बुजाने सक्ति की प्रती है चत्री जंधाये उदर्फुर्ती की होती है तो उसके लिए जब्राओं इसलिए वैसे त्याबा करता है जंधाओं से चड़ों सेवा भाव है सुद्र का है ना सुद्र से ठीक है आधिकूस ब्रह्माते द्वारा प्रत्पन हुए है क्लियर हो गया इसकी प्रति कहां से प्रामण की मुख से खुजाओं से चत्री की जंधाओं से वैस्ट की और चड़ों से सुद्र की ठीक है यह चलेंगे अला का है रिवेट रिवाट इने इसको की सांस्पितिक थरुपर में सामिर आया है ठीक है यह के तीस हास्त दिखित जो है अ क्या यह योई इसकर के धो जो है ठीक है, वोटी री फ्रेंट, स्पीड आगे चलें, रीवेद प्रमुख मंडल, रीवेद के प्रमुख मंडल, यह उसके रचाईता, ठीक है, प्रमुख मंडल उसके रचाईता, इसके देखें की, तीटे मैंने कालम होना है, मंडल रचाईता, मंडल रचाईता, ठीक है, यह म इसके रचेता सापे मंदल के रचेता वसीस्ट ठीक है? सब्सक्राइब आया है आठमा मंदल के रचिता कौन है अगला नवा मंदल के रचिता कौन है पौमान अंगिरा सोंका बड़ा है दसमा इसके रचिता कौन है महासुक्ति अब देखे हैं रिंद वेंद में उलेखित सब्ध देखे हैं देखिए मैंने कवनेर सब करें और आपयों है सब वदेख़े हैं तियरे सबकर देखे हैं यई कितनी बार उलेख जोतरव मिला गाए यह नमबर में दिख्या है ठीक है 20 शरू करते हैं पहला फिता, ठीक है? इस गाउल लेंकिती बाज़ुआ है 335, दूसरा है जन्द, जन्द काउल लेंकिती बाज़ुआ है 277, इंड्र, इंड्र काउल लेंकिती बाज़ुआ है 287, माता 234, अस 215, अगनी 200, गाउ यागा है, इतना है 176, ठीक है? विश याफ्वा है 177, सों दे दूसरे कालम में गण 46 ब्रज 18 1945 कृष़ी 33 ठीक है वरून गण हो क्या ब्रज हो क्या क्रीशी वरून तीस बार, वन तीस बार, शेना दीस बार, ग्रामपन पंदर यव पंदर ग्रामपन तीरा बार लेको है देश्बर का 11 बार ठीक है, अगला दीखे, राज का 10 बार, सुर्य का 10 बार, शत्री का 9 बार, समिन का 9 बार, सभाग का तिकराया को 8 बार, यवना को 3 बार, रुद्र 3, वैश 1 बार, सुर्द्र 1 बार, गंगा 1 बार, राजा 1 बार, फिल्षी 1 बार, मीत्र का 1 बार, लेक रिविट सेंज है ठीक है तो दोस्तों आज का जो है वीडियो इसी पर पूरा करते हैं इसको जो है आज का टाप वीडियो है कंप्रीट हो गया है ठीक है दोस्तों तो अच्छा लगा हो तो भई लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करिएगा है ना क्योंकि जितनी मेहनत आपकी साथ हम कर रहे ह लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना है ठीक है तो मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में जो और जो आपके वेद हैं सामवत इत्यादी पढ़ेंगे ठीक है तो भी सो को आप स्क्रीन साथ इत्यादी ने लिया गए और नोट करना चाहें तो आप पाउस करके जो है आप अच्छे से इतना जिवाय नोस बनाते रहें ठीक है दोस्तों तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्वा है